इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Fluvator 50 tablet selective serotonin reuptake inhibitor यानी कि एसएसआरआई दवाओं के समूह से संबंधित एक प्रकार का एंटी डिप्रेसेंट है। इसे डिप्रेशन का इलाज करने के लिए निर्धारित किया जाता है, जिससे आप बेहतर महसूस करते हैं। इस दवा को ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर वाले लोगों के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। Fluvator 50 Tablet भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताए जाएंगे ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। डॉक्टर आपको कम खुराक से शुरू कर सकता है और धीरे धीरे इसे बढ़ा सकता है। अपने डॉक्टर से बात किए बिना Dose न बदलें या इसे लेना बंद न करें, चाहे आप अच्छा महसूस कर रहे हों। ऐसा करने से आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है या आपको अप्रिय विड्रॉल लक्षण यानी कि एंग्जाइटी, बेचैनी, घबराहट, चक्कर, सोने में परेशानी आदि हो सकते हैं। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इस दवा को नियमित तौर पर लें तथा हर दिन एक ही समय पर लें। आपको बेहतर महसूस करना शुरू होने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। Fluvator 50 Tablet के पुराने एंटीडिप्रेसेंट की तुलना में कम साइड इफेक्ट हैं। Some common side effects of this medicine include nausea, vomiting, fatigue, dry mouth, increased sweating, tremors, insomnia, यानी कि difficulty in sleeping, decreased sexual drive, delayed ejaculation, and erectile dysfunction. यह दवा लेने के बाद कुछ लोगों को नींद आ सकती है। यदि आपका मूड अचानक खराब हो जाता है या खुद को नुकसान पहुंचाने के बारे में कोई विचार आता है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको एपिलेप्सी यानी कि दौरों का विकार या फिर डायबिटीज, लिवर या किडनी का रोग, हृदय संबंधी समस्याएं या ग्लूकोमा है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकती हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। कुछ अन्य दवाएं इसके काम करने के तरीके को प्रभावित कर सकती हैं, विशेष रूप से अन्य एंटी डिप्रेसेंट और माओ इनहिबिटर्स नामक दवाएं। कृपया अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप सुरक्षित रहने के लिए ले रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।